आज मैं आप लोगों को साइंस विज्ञान टेस्ट सीरीज का सेट वन जो सिलेक्शन वाले प्रश्न हैं जो किसी न किसी परीक्षा में आए हुए हैं और टॉप के थर्टी प्रश्न हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, पानी का घनत्व क्या है? ए दिया है एक हज़ार के जी पर मीटर क्यूब होगा, क्योंकि ये आयतन का मात्रक क्यूब में होता है तो ये सब में थ्री लग जाएगा, क्यूब लग जाएगा, सब में थ्री लग जाएगा। तो ये जो है कि पानी का घनत्व क्या है, तो ये दिया है एक हज़ार के जी पर मीटर क्यूब, दस के जी पर मीटर क्यूब, सी दिया है वन के जी पर मीटर क्यूब और डी दिया है हंड्रेड के जी पर मीटर क्यूब। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए सही है। और जो है कि सभी में जो है कि मीटर क्यूब जो है कि छूट गया है, तो आप लोग इसे मीटर क्यूब मान कर चलिएगा। और बर्फ़ का अगर पूछेगा घनत्व, तो बर्फ़ का घनत्व कितना होता है? ये बर्फ़ का घनत्व होता है 920 के जी पर मीटर क्यूब, ठीक है, ये होता है। आ घनत्व बराबर क्या होता है? घनत्व बराबर आयतन, घन, द्रव्यमान बराबर घनत्व बटे आयतन होता है। तो उस इसी कारण से जो है कि पानी के पाइप फट जाते हैं। अगला प्रश्न है, चल चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर होगा? अब चलती लिफ्ट है, ये ऊपर जा रही है या नीचे जा रही है, ये स्पष्ट नहीं है। तो इस प्रश्न का जो है कि विकल्प दिया गया है, ए बढ़ जाता है, बी घट जाएगा, सी भार नहीं बदलेगा, डी बढ़ या घट सकता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, बढ़ या घट सकता है। तीसरा प्रश्न है, वेक्टर राशि का उदाहरण क्या है? तो वेक्टर राशि का उदाहरण के विकल्प दिए गए हैं, ए वजन, बी तापमान, सी वेग, डी लंबाई। तो यानी वेक्टर राशि से मतलब है सदिश राशि। सदिश राशि जिसकी सदिश राशि कौन सी होती है? जिसमें दिशा का जो है कि बोध हो, दिशा डायरेक्शन पता हो। तो इसमें जो है कि वजन, तापमान, लंबाई ये क्या है? अदिश राशि है। वेग क्या है? सदिश राशि है। विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है कि कह रहा है कि दाब की एसआई इकाई क्या है? दाब का पूछ रहा है, ये दिया है प्रति वर्ग सेंटीमीटर न्यूटन, न्यूटन वर्ग मीटर और न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, और डी दिया है न्यूटन वर्ग सेंटीमीटर। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प जो है कि कौन सा सही हो जाएगा? विकल्प सी हो जाएगा, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। यानी दाब पी बराबर क्या होता है? एफ अपान ए।
तो ए फोर्स हो जाएगा, ए एरिया हो जाएगा और पी प्रेशर हो जाएगा। तो इसके अनुसार जो है कि आपका बल का मात्रक एफ जो है कि न्यूटन हो जाएगा और एरिया का मात्रक स्क्वायर मीटर हो जाएगा। तो विकल्प सी आपका आंसर सही है, विकल्प सी। बल की एसआई यूनिट क्या है? बल की एसआई यूनिट क्या है? A kelvin, B newton, C pascal, D volt. तो बल की एसआई यूनिट विकल्प बी न्यूटन होता है। पास्कल जो है कि क्या होता है? जो है कि अगले प्रश्न का जो है कि देखते हैं, किस तत्व का परमाणु क्रमांक तीन होता है? ये एसआई यूनिट और सीजीएस यूनिट होगा तो पास्कल में जाएगा। और किस तत्व का परमाणु क्रमांक तीन है? A boron, B lithium, C beryllium, D sodium. इस प्रश्न का सही उत्तर है जो है कि आपका क्या हो जाएगा? लिथियम। लिथियम के जो है कि परमाणु क्रमांक तीन होता है। अगला प्रश्न है, आवर्त सारणी के न्यूनतम प्रतिक्रिया प्रतिक्रियाशील तत्व है। न्यूनतम प्रतिक्रियाशील तत्व पूछा है। ए संक्रमण धातु, बी क्षारीय भूधातु, सी उत्कृष्ट गैस और डी क्षारीय गैस। इस प्रश्न का सही विकल्प है उत्कृष्ट गैस, विकल्प सी। निम्नलिखित में से कौन सी गैस अक्रिय गैस नहीं है? A helium, B neon, C radon, D hydrogen. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी हाइड्रोजन। ये जो है कि अक्रिय गैस नहीं है, बाकी सभी के सभी क्या है? अक्रिय गैस है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस गैस को अज्ञात गैस के नाम से भी जाना जाता है? इस प्रश्न का जो है कि विकल्प ए दिया है neon, B xenon, C argon, D krypton. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी जीनान, विकल्प बी जीनान। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया है कि बर्फ को, सूखी बर्फ क्या है? सूखी बर्फ क्या है? ये जो है कि प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षा में पूछा जाता है। ये दिया है सूखा हुआ बर्फ, रेगिस्तान में जमी हुई बर्फ, और सी कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप, और डी कह रहा है हाइड्रोजन पैराऑक्साइड। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप। तो स्टूडेंट, ये दस प्रश्न आप लोग सॉल्व कर लिए हैं और इसमें आप लोग अपना परफॉर्मेंस देखते रहिए। क्वेश्चन अच्छे हैं तो वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। कम से कम अपने एक ग्रुप में इसे शेयर अवश्य कीजिए। अगला प्रश्न है, बर्फ को पिघलाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ए नमक, B hydrogen, C caustic soda, D citric acid. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए नमक।
डैश डैश सोना को घोल सकता है। A glycerine, B petroleum, C methanol, D aqua regia. इस प्रश्न का सही उत्तर है एकारेजिया सोना को घोल सकता है, बाकी कोई घोल नहीं सकता है। विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? A titanium, B mercury, C platinum, D radium. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी मरकरी। विकल्प बी मरकरी को कहते हैं। निम्नलिखित में से किसका पानी की अस्थायी कठोरता को दूर करने के लिए किया जाता है? A sodium carbonate, B potassium permanganate, C chlorine, D alum. इस प्रश्न का सही उत्तर है सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है? N A two C O three, N A two C O three, N A two C O three. ये जो है कि सोडियम कार्बोनेट का सूत्र होता है। अगला प्रश्न है, खाने वाले सामान्य नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? A sodium bicarbonate, sodium chloride, sodium silicate, sodium hydroxide. इस प्रश्न का सही उत्तर होता है जो है कि सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड का सूत्र क्या हो जाएगा? एन ए सी एल। ये सोडियम क्लोराइड का सूत्र हो जाएगा। अगला प्रश्न है, माचिस की तीली में डैश डैश होता है। A sulphur, B phosphorus, C magnesium, D potassium. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी लाल फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है। इस प्रश्न में विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, डैश डैश की उत्पत्ति के कारण हमें वह गंध महसूस होती है जिस, जिससे हमें एलपीजी सिलेंडर लीक होने का पता चलता है। तो इसमें देखिए आप लोग पढ़े होंगे मिथाइल पर कैप्टन गैस, और मिथाइल पर कैप्टन गैस इसमें नहीं दिया है। इसमें दिया है सो, nitrogen peroxide, carbon monoxide, sulphur यौगिक और कार्बन डाइऑक्साइड। ये सभी के सभी जो है कि मिथाइल मरकैप्टन गैस जो है कि किसमें आएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा विकल्प सी, सल्फर का यौगिक है मरकैप्टन गैस। तो इसलिए जो है कि इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, एंटीबॉडीज होते हैं, एंटीबॉडीज होते हैं। इस प्रश्न का विकल्प दिया है ए वसाएं, बी जीवाणु, सी प्रोटीन्स, डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है एंटीबॉडीज क्या होते हैं? प्रोटीन्स होते हैं। विकल्प सी सही है। श्वेत रोगाणुओं का कार्य है।
ए ऑक्सीजन का, O2 का संवहन, O2 माने ऑक्सीजन, CO2 यानी कार्बन का डाइऑक्साइड का संवहन, और सी पोषक पदार्थ का संवहन, और डी शरीर की रोगाणुओं की रक्षा करना। तो आप लोग जानते हैं एक आरबीसी होता है जिसको रेड ब्लड सेल्स कहते हैं, एक को डब्ल्यूबीसी कहते हैं, एक प्लेटलेट्स होता है। तो जो है कि इसमें जो है कि डब्ल्यूबीसी पूछ रहा है वाइट ब्लड सेल्स, ये क्या काम करता है? हमारे शरीर की रोगाणुओं की सुरक्षा करता है। विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, प्रतिजन एंटीजेंस किसके बड़े अणु हो सकते हैं? इस प्रश्न का विकल्प दिया है A proteins, B carbohydrate, C lipoproteins और डी यह सब। तो इस प्रश्न का सभी होता है एंटीजेंस किसके बड़े अणु हो सकते हैं, ये सब विकल्प डी सही है। चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कैंसर एवं ट्यूमर का अध्ययन किया जाता है, इस प्रश्न के विकल्प दिए गए A oncology, B ophthalmology, C conchology, D auto otology. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए आंकोलॉजी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने एक ग्रुप में अवश्य भेजिए। जो आप लोग कॉम्पिटिटिव परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आए हुए ये प्रश्न हैं, तो किसी न किसी परीक्षा में ये प्रश्न सभी आए हुए हैं, आपकी तैयारी अच्छी होगी। आप लोग जो है कि इसे अवश्य पढ़िए। वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा नापी जाती है। ये दिया है barometer, B anemometer, C hydrometer और डी विंड वेग। तो इस तरह से जो है कि इस प्रश्न का उत्तर हमें उम्मीद है आप सभी को आता होगा और आप लोगों ने जो है कि जो विकल्प मारे हैं, उम्मीद है कि आप लोग जो है कि विकल्प बी मारे होंगे। जिनका विकल्प बी आया होगा वो आंसर सही है, विकल्प बी एनीमोमीटर। अगला प्रश्न है, मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है। ए हृदय, बी फेफड़े, सी किडनी, डी प्लीहा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी प्लीहा प्रभावित होता है। टमाटर में लाल रंग का कारण है। टमाटर सब लोग देखे होंगे, सब लोग खाते भी हैं, और टमाटर का लाल रंग किस कारण से होता है? तो विकल्प दिया गया है A capsaicin, lycopene, B xanthophyll और डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप लोग जानते होंगे, इस प्रश्न का भी उत्तर आप लोग दे दिए होंगे। कंफर्म उत्तर कर लीजिए, विकल्प बी लाइकोपिन सही है।
अगला प्रश्न है, एक सामान्य मानव की कोशिका में उपस्थित गुण सूत्रों की संख्या कितनी होती है? ए चौवालीस, बी छियालीस, सी अड़तालीस और डी पचास। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी जो है कि छियालीस। अगर जोड़ा में पूछेगा तो तेईस जोड़ा हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को क्या कहते हैं? ए उपास्थि, बी लिगामेंट, सी टेंडन और डी अंतराकाशी द्रव। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, विकल्प सी टेंडन होता है। अगला प्रश्न है, वर्णांधता वाले आदमी को लाल रंग दिखाई देगा। ए पीला, बी हरा, सी नीला, डी बैंगनी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी हरा रंग दिखाई देगा। अगला प्रश्न है, कौन सी गैस वायुमंडल का अंग नहीं है, वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? A nitrogen, B helium, C chlorine, D इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है कि वायुमंडल में सबसे ज़्यादा अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन पाया जाता है और जो है कि उसके बाद ऑक्सीजन पाया जाता है इक्कीस प्रतिशत, ठीक है, इक्कीस प्रतिशत पाया जाता है। और बाकी जो है कि अधिकतम गैस जो है अक्रिय गैस में क्या पाई जाती है? पॉइंट नाइन थ्री परसेंट अक्रिय गैस पाई जाती है। और कार्बन डाइऑक्साइड कितनी पाई जाती है? पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत पाई जाती है। तो इस तरह से जो है कि हीलियम भी पाई जाती है, लेकिन क्लोरीन गैस नहीं पाई जाती है। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपका विकल्प सी क्लोरीन गैस। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता से बनता है? सबसे अधिक तीव्रता से कौन सी विटामिन बनता है? इस प्रश्न के विकल्प दिए गए हैं विटामिन ए, विटामिन जो है कि B, vitamin C, vitamin D. इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी, विटामिन डी, जो सूर्य के प्रकाश से मिलता है। और इसको जो है कि कौन सा विटामिन कहा जाता है? कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। इसका रासायनिक नाम जो है कि कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। अगला प्रश्न है आपका जो है तीसवा सवाल है जो आपको दिया हुआ है कि यदि 60 वाट का बल्ब प्रतिदिन 5 घंटे प्रयोग किया जाए तो 30 दिन में कितने यूनिट बिजली खर्च होगा? तो ये दिया है 12 unit, B nine unit, C छः यूनिट और डी थ्री यूनिट। तो यूनिट को निकालने के लिए हम क्या कर लेंगे, यूनिट बराबर क्या होता है तो वाट, वाट गुणे घंटा और गुणे दिन बटे एक हज़ार कर लेंगे सबका बटे एक हज़ार, तो क्या निकल के आ जाएगा, तो कितना दिया है, साठ वाट दिया है, साठ गुणे पाँच गुणे तीस बटे सौ एक हज़ार, तो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, और ये जो है कि पाँच दूना दस और ये तीन दूना छः, तो तितरी का नौ, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर आपका आ रहा है विकल्प बी नौ जो है कि यूनिट का बिजली खर्च होगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी का पलायन वेग है। इस प्रश्न को कमेंट में आप लोग उत्तर दीजिएगा कि पृथ्वी पर कोई वस्तु को हम कितने वेग से फेंकें कि वो क्या हो जाए, वो जो है कि पृथ्वी के पृथ्वी के जो है कि गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से बाहर चली जाए। और तो इस प्रश्न को कमेंट में आप लोग जो है कि उत्तर देंगे, तो इस प्रश्न का आप लोग जो है कि उत्तर आप लोग को देना है। वीडियो अच्छी लगे और इसी तरह से आप लोग को आगे भी वीडियो हर सब्जेक्ट से GK के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को दिए जाएंगे, तो आप लोग जो है कि इसे अवश्य देखिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।